हेलो दोस्तों, अभिनव नाम है मेरा, स्वागत करता हूं आप सबका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Maths by Abhinav Rajput में और गणित के Prime Time में। आपको पता है हम लोग ज्योमेट्री कर रहे हैं और आज ये ज्योमेट्री के लिए I guess चौदहवीं वीडियो होगी, चौदह हाँ फोर्टीन के आसपास, और ओवरऑल गणित के Prime Time की ये सत्तरवीं वीडियो है। I hope आप आ, लाइन से देख रहे हो। कई बच्चे पूछते हैं कि सर हम बहुत लेट से आए हैं, अब पीछे की वीडियोस कैसे देखें? अरे अपलोड है, देख लो जाके, इसमें क्या सोचना, आज से स्टार्ट किया तो आज से ही करोगे। अब देखो आ, सिंपल सी बात है कि आपको ना पीछे से चलना है। मैंने क्लास वन किया है, वहां से करो। ये क्लासेस वैसे ही आपको रिकॉर्डेड मिलती है, लाइव तो हो नहीं रही है कि लाइव आखिर ही आपको देखना है। आप इसे कल भी देख सकते हो, आप परसों भी देख सकते हो, आप एक महीने बाद भी देख सकते हो, ठीक है। तो रिकॉर्डेड लेक्चर की यही खासियत होती है, आपको बस करना है इसे और फिनिश करना है, ठीक है, और बिल्कुल भी कुछ भी स्किप मत करना, ठीक है। आज हम सर्कल करेंगे, सर्कल का ये चौथी वीडियो है और इसमें हम कुछ अच्छे क्वेश्चंस करेंगे और यकीन करो बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चंस है। आज के जो क्वेश्चंस है ना, ये यूं कह लो अब तक जितनी भी क्लासेस किए ना उनमें से सबसे बेहतरीन है। बहुत सारे कंसेप्ट सीख जाओगे, बहुत सारे कंसेप्ट। हालांकि सारे कंसेप्ट तो मैंने करवा ही दिया है, करवाने को अब कुछ रहा नहीं है, तो उन्हीं कंसेप्ट को हम रिवाइज करेंगे, ठीक है। क्लास स्टार्ट करने से पहले आप 2024 की तैयारी कर रहे हो और SSC मॉक आपने नहीं लिया है तो ये गलत बात है। चालीस मॉक निन्यानवे रुपये में मिल जाता है, आपको ले लेना चाहिए। ये एक तो मॉक है, उसका MATHS का सॉल्यूशन मैं प्रोवाइड करता हूँ, लाइव आके करवाऊंगा ये यूट्यूब के थ्रू, ठीक है। अभी तक जितना अपलोड हो चुका है अपलोड हो गया, अब जो बाकी क्लासेस होंगी वो लाइव में होंगी। और सबसे अच्छी बात यह है कि अगर आप इसे परचेज करते हो तो आप इनडायरेक्टली मेरी हेल्प कर देते हो, अदरवाइज इसकी जो टीम है ना उसको मैं अपनी सैलरी से पैसे दूंगा, वो मुझे अच्छा नहीं लगता। आप इधर से आप दे सकते हो, ठीक है। तो ये अगर आप मेरी हेल्प करना चाहते हो इनडायरेक्टली तो आप इसे ले सकते हो। Ninety nine rupees is not a big deal, ठीक है। ये सत्तरवीं वीडियो है सर्कल की दूसरी दूसरी। अब हम स्टार्ट कर सकते हैं, करें स्टार्ट। दो मिनट हो गए यार, अब तो कर देना चाहिए। चलो, कुछ क्वेश्चंस में ऑप्शंस नहीं है क्योंकि मैं सिखाऊंगा इसमें। देखो क्या है क्वेश्चन, ये कह रहा है आपको ना एक एरिया ऑफ सेगमेंट निकालना है जिसका ना एंगल है 120 डिग्री, रेडियस है 8 सेंटीमीटर। 120 डिग्री के एक केंद्रीय कोण और 8 सेंटीमीटर की त्रिज्या वाले वृत्त के एक खंड का क्षेत्रफल ज्ञात करो। जैसे ये है, ठीक है, ये सर सेंटर है मान के चलो, और कितने डिग्री एंगल बना रहा है, 120 डिग्री का खंड ये है, ओके। खंड क्या है, ये है, ए बी मान लेते हैं, ये ओ है। आपको क्या करना है, आपको सेगमेंट निकालना है ये वाला, इसको हम बोलते हैं माइनर सेगमेंट क्योंकि ये छोटा वाला है। तो हमें ना ये वाला एरिया निकालना है। कैसे निकालोगे, रेडियस दे रखा है आठ, रेडियस कितना है आठ, कैसे निकालोगे सोचो, वीडियो रोक के करो। तो सबसे पहले हमारा काम है कि ये वाला जो एरिया ना पूरा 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 ये वाला निकाल देते हैं, ठीक है। ये जो येलो येलो दिख रहा है ना आपको, ये येलो येलो, इसका निकाल दो। ये क्या है, this one is sector ना, पूरा पूरा यहां से लेके ये वाला ये वाला, ठीक है। ये जो आपको दिख रहा है ना ऐसे, ये पूरा क्या है, ये सेक्टर ही तो है ना। एरिया ऑफ सेक्टर निकाल दो पहले। क्या निकालोगे आप पहले, area of sector. Area of sector का फॉर्मूला क्या होता है, बताओ, सब बता रखा है मैंने। बेसिकली ये जो क्षेत्र है इसका ए, क्या होगा एरिया, पाई यानी twenty two by seven R square, R कितना है एट इंटू एट सिक्सटी फोर, तो आप इसको ऐसे लिख दो सिक्सटी फोर पाई। ये क्या आया है, ये आया है एरिया ऑफ सेक्टर, ये आया है एरिया ऑफ सेक्टर। ये पूरे का एरिया आ चुका है सिक्सटी फोर बाय फाइव, लेकिन हमें तो सिर्फ नीचे वाला चाहिए ना। अब मैं क्या करता हूँ ना, इस ट्राइंगल का एरिया घटा देता हूँ इसमें से। तो उसके लिए हमें क्या निकालना पड़ेगा, एरिया ऑफ ट्राइंगल। क्या निकालना पड़ेगा हमें, area of triangle, area of triangle यानी कि त्रिभुज का एरिया। तो क्या होगा इसका, देखो इसका एरिया कैसे निकालोगे, एक साइड ये दे रखा है, एक साइड ये दे रखा है, आठ आठ करके दो साइड्स दे रखे हैं, एक ये और एक ये, एक ये वाला आठ, ये वाला आठ, और इनके बीच का एंगल दे रखा है। तो कभी भी इस तरीके से हो तो मैंने बताया था आपको क्या फॉर्मूला होता है, A into B into sine theta by two, ये फॉर्मूला होता है, ठीक है। ए इंटू बी यानी ए और बी क्या है, आठ और आठ, eight into eight into sine one twenty degree upon में टू, तो टू से कटा four, thirty two sine one twenty. Sine one twenty को क्या लिख सकते हो, sine ninety plus thirty which is equal to thirty two cos thirty. Cos thirty की वैल्यू कितनी होती है बताओ, रूट थ्री बाय टू, फिर से कट जाएगा, ये आ गया सिक्सटीन रूट थ्री। क्या आ गया ये, सिक्सटीन रूट थ्री। ये क्या आया, एरिया ऑफ ट्राइंगल। देखो अब चाहो तो यहाँ पाई की वैल्यू पुट कर दो, वहां रूट थ्री की वैल्यू पुट कर दो, बाकी इतनी की जरूरत है नहीं, ऑप्शन भी ऐसे ही गिवन होगा आपके पास। तो इसका बेसिकली जो एरिया आ जाएगा ना, area of sector which is equal to sixty four pi minus area of triangle which is equal to sixteen root three, ये आपका आंसर आ जाएगा। ये किसका आंसर आया है, ये आ गया है एरिया ऑफ माइनर सेगमेंट का। जब आप एग्जाम में करोगे तो आपको डायरेक्ट निकालना है, बहुत आप इजीली निकाल पाओगे। देखो अगला क्वेश्चन क्या है आपको ना, find the area of the sector with an arc length of thirty centimetre. यानी कि ये एक सर्कल है, ठीक है, ये दिख रहा होगा आपको। इसमें क्या करना है हमें, एक एरिया ऑफ सेक्टर निकालना है जिसका आर्क लेंथ है तीस सेंटीमीटर। आर्क लेंथ होता है ये, ठीक है, इसकी लेंथ कितनी है, तीस सेंटीमीटर। इस यहां सेंटर मान ले, मान लेते हैं ये सेंटर, ओके। आपको क्या, और रेडियस दे रखा है दस सेंटीमीटर, आपको ये वाला एरिया निकालना है।
ठीक है, ये तो आसान है, बोलोगे सर एरिया ऑफ सेक्टर निकाल दो। अब एरिया ऑफ सेक्टर के लिए ना हमारे पास थीटा चाहिए, इस क्वेश्चन में थीटा गिवन नहीं है। अगर गौर से देखोगे ना तो हमें एंगल चाहिए। अगर ये वाला एंगल निकाल देना हम, ये वाला एंगल, ठीक है, तो हम इजीली ये क्वेश्चन कर देंगे, बट हमें आता पता ही नहीं एंगल क्या है, तो कैसे निकल सकता है। आर्क लेंथ दे रखा है, ठीक है, लेंथ ऑफ एन आर्क दे रखा है, कितना, 30। और मैंने आप लोगों को चाप की लंबाई कह लो या फिर लेंथ ऑफ एन आर्क बता रखा है, क्या होता है, पाई आर स्क्वायर, सॉरी ये तो सेक्टर का होता है ना, टू पाई आर इंटू में थीटा बाय 360, ये होता है। ठीक है, तो क्या आ जाएगा basically 2 pi which is equal to 22 by 7, radius कितना है 10, इंटू में थीटा कितना है हमें नहीं पता, theta by 360 is equal to क्या आ जाएगा 30। ये 30 कहां से आया है, ये 30 कहां से आया है, ये रहा देखो आर्क लेंथ 30 है। ओके, नाउ इसको सॉल्व कर लें, इस पाई को पाई रहने देते हैं, theta by 360 is equal to, देखो 0 से 0 कटा, ये आ जाएगा आपका theta by 360 is equal to 3 upon में 2 पाई। क्लियर है, थीटा बाई 360 अपॉन में 2 पाई। ये हमने थीटा बाई 360 की वैल्यू निकाली है। ओके, तो थीटा की वैल्यू बेसिकली 360 इंटू में ये हो जाएगा, बाकी जरूरत है नहीं। अब देखो, अब हमें निकालना area of sector. Area of sector क्या होता है, पाई आर स्क्वायर इंटू में थीटा बाई 360, यही तो है ना। देखो पाई को पाई रहने दो, आर स्क्वायर, आर कितना है 10, 10 का स्क्वायर 100, और थीटा बाई 360 के बदले मैं क्या लिख सकता हूँ, ये लिख सकता हूँ, क्या है ये, 3 अपॉन में 2 पाई। तो पाई से पाई कैंसिल, 2 से कटा 50, 50 इंटू में 3, 150। सीधा आ गया आंसर। इसका आंसर क्या है, 150। क्लियर, अच्छा क्वेश्चन है ये। एक सर्कल है जिसका रेडियस है 21 सेंटीमीटर और एंगल 72 डिग्री का बना रहा है, तो बताओ लेंथ ऑफ एन आर्क कितना होगा। देखो यह है सर्कल मान लो, रेडियस कितना है 21 सेंटीमीटर, ये भी 21 हो जाएगा, और एंगल कितना है 72। आपसे क्या पूछा है, आपसे पूछा है लेंथ ऑफ आर्क। ठीक है, length of arc, length of arc मतलब इसकी बात हो रही है, यहां से लेके ये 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 वाला, ठीक है, क्योंकि 72 डिग्री यही बना रहा है ना, तो लेंथ ऑफ एन आर्क का फॉर्मूला क्या होता है, लेंथ ऑफ आर्क का फॉर्मूला क्या होता है, theta sorry pi two pi r into में थीटा बाय 360।
ठीक है, टू पाई यानी कि टू इंटू में twenty two by seven, R R कितना है इक्कीस इंटू में seventy two by three sixty. अब देखो ये तो कट जाएगा, ये पांच बचा, सात से कटाइए तीन, तो यह आ जाएगा बाईस दूनी चौवालीस, चौवालीस इंटू में तीन कितना होता है एक सौ बत्तीस बटे में पांच सेंटीमीटर, सेंटीमीटर मीटर जो भी है। क्लियर है? इस तरीके से आप लेंथ ऑफ आर्क निकाल सकते हो। तो इसका आंसर क्या है, one thirty two by five, one thirty two by five लिख लेना, ठीक है, क्योंकि पीडीएफ जो मिलेगा उसमें आंसर्स नहीं होंगे। क्वेश्चन नंबर फोर देखो, ए बी आठ सेंटीमीटर है, सी डी छह centimetre, are two parallel chords on the same side of the centre of the circle. देखो जैसे ना ये एक सर्कल है मान लो, ठीक है, तो इसमें ना दो कोड दे रखे हैं। कितने कोड है? दो कोड है, एक कोड ये है और एक कोड ये है, ठीक है। एक है सी डी जो कि है कितना सेंटीमीटर, छह सेंटीमीटर। एक है हमारा ए बी जो कि कितना है आठ सेंटीमीटर। क्लियर है? और इनके बीच का जो डिस्टेंस है ना वो है एक सेंटीमीटर। ध्यान रखना सेम साइड भी हो सकता है और अपोजिट भी हो सकता है। अगर डिस्टेंस इनके बीच का एक सेंटीमीटर है तो ये रहा वन सेंटीमीटर। ओके, इसको मिला देते हैं। ओके, अब आपसे क्या पूछा है, find the length of the radius. हमें ना रेडियस निकालना है, ये होता है रेडियस। ये क्या है, ये रेडियस। अच्छा एक बात बताओ, ये तो आपको पता होगा कि जो भी मिड पॉइंट से अगर मैं एक सीधी लाइन खींच दूं तो ये नब्बे डिग्री होगा, बता रखा ना ये कोड के बारे में। पैरेलल कोड देखो, जैसे ये है, ये कोड को ना 90 डिग्री में दो इक्वल पार्ट में डिवाइड करता है। क्या करता है, दो इक्वल पार्ट में डिवाइड करता है, ये हमने कर रखा है। तो जैसे ये आठ था तो ये चार इधर हो जाएगा, चार इधर हो जाएगा। सेम एज अगर मैं नीचे चलूं तो ये तीन इधर हो जाएगा, तीन इधर हो जाएगा, ठीक है। अब एक बात बताओ, यहां से भी एक रेडियस ये है और यहां से भी एक रेडियस ये है। जैसे ये आर है, ये भी आर हो जाएगा क्योंकि रेडियस है ना दोनों, और इस वाले को मैं एक्स मान लेता हूं। कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो बड़े, अब एक बार ना छोटा वाला लेते हैं और एक बार बड़ा वाला। जैसे ये देखो, इस वाले को अगर मैं बनाऊं, देखो ये ऐसे है, ये x था, नीचे इतना वन था, ये तीन था और ये r था, ऐसा ही है ना। तो क्या कह सकता हूं मैं इसको, क्योंकि ये नब्बे डिग्री है तो मैं ऐसा कह सकता हूं कि r square is equal to x plus one का होल स्क्वायर प्लस में थ्री का whole square which is equal to nine, कह सकता हूं ना। और दूसरे वाले में, दूसरा वाला ये है, देखो जिसमें ना ये r है, ये x है और ये चार है। तो इसमें मैं कह सकता हूं कि r square is equal to x square plus में फोर का square which is equal to sixteen, कह सकता हूं ना ये, ठीक है। और दोनों में ही आर स्क्वायर सेम है, तो क्या मैं इसको इक्वल पुट नहीं कर सकता? क्या मैं इसको इक्वल पुट नहीं कर सकता, बताओ?
क्या मैं ये नहीं लिख सकता कि x प्लस वन का होल स्क्वायर प्लस में nine is equal to x square plus में सिक्सटीन? बिल्कुल लिख सकता हूं। देखो ये आ जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस में वन प्लस में टू एक्स, ये नाइन को उधर लिख चले जाते हैं तो एक्स स्क्वायर प्लस में सिक्सटीन माइनस नाइन सेवन आ जाएगा। देखो एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कटा, यहाँ बचा टू एक्स, इस वन को भी उधर लिख चले जाओ, सात में से एक गए छः, एक्स की वैल्यू आ गई थ्री, एक्स की वैल्यू कितनी आ गई है थ्री। ध्यान रखना एक्स की वैल्यू आई है, रेडियस नहीं आया है, हमें निकालना है रेडियस। तो रेडियस का फॉर्मूला क्या होता है, आई मीन रेडियस का फॉर्मूला क्या दे रखा है, R square is equal to x square, यानी तीन का स्क्वायर नौ प्लस में सोलह, which is equal to twenty five. अगर आर स्क्वायर ट्वेंटी फाइव है तो आर की वैल्यू कितनी होगी, पांच। तो यहां से आपका रेडियस आ गया है। बहुत प्यारा क्वेश्चन था, बहुत प्यारा क्वेश्चन था और अच्छा क्वेश्चन था। तो अभी जितने भी क्वेश्चंस है ना वो सारे कंसेप्चुअल है। अच्छी बात यही है, सारे क्वेश्चंस बहुत कंसेप्चुअल है। ये वाला देखो क्वेश्चन, पढ़ना क्वेश्चन दो मिनट, हालांकि मैं वीडियो रोकता नहीं हूं बट हम्म क्या है देखो, the length of a chord of a circle is equal to the radius of the circle. ये जो लेंथ है ना कोड की, वो रेडियस के इक्वल है, ध्यान रखना। जैसे ये अगर मैं डायग्राम इधर बनाऊं ये, ठीक है, ठीक है, the length of the chord of a circle is equal to the radius of the circle. A B क्या है, एक कोड है, इसका जो लेंथ है ना वो रेडियस के बराबर है। जैसे ये आर है तो ये भी आर होगा, ये भी आर होगा, तो इससे तो ये पता चल गया कि ये साठ है, ये साठ है और ये भी साठ है। इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है ना। अगर कभी भी कोड की लेंथ रेडियस के बराबर होगा ना तो वो सेंटर से साठ डिग्री का एंगल बनाएगा। Okay, the angle which is chord subtend in the major segment of the circle is equal to, अब ये पूछा है कि मेजर सेगमेंट में जो ये एंगल बनाएगा ना ये कितना डिग्री होगा, तो ये हमने ऊपर ही क्यों बनाया, नीचे क्यों नहीं बनाया, सोचने वाली बात है। क्यों? क्योंकि देखो ए बी एक कोड है, कोई भी कोड दो पार्ट में डिवाइड करता है, एक छोटा वाला एक बड़ा वाला। ये माइनर नीचे वाला देख रहे हो, ये माइनर है और ये बड़ा वाला मेजर है, तो ये मेजर सेगमेंट। तो बताओ कितने डिग्री का एंगल बनाएगा, ये साठ है ना, तो ये कितना हो जाएगा तीस। कैसे, ये तो बता रखा है ना भैया, एंगल जो सेंटर से जो एंगल बनाता है और जो मेजर सेगमेंट से बनाता है, तो मेजर सेगमेंट वाला क्या होता है, उसका हाफ होता है। क्या होता है, हाफ होता है। क्लियर, वेरी गुड, होना चाहिए ये तो clear. Okay, I hope clear होगा। ठीक है, अगला करें, इसका तीस डिग्री आंसर।
मतलब क्वेश्चन टफ नहीं है, अगर क्वेश्चन टफ नहीं है लेकिन अच्छे लेवल के क्वेश्चन है, मतलब जिसमें बहुत दिमाग लगेगा आपको। और मैं कह रहा हूँ कि जो आज आज की क्लास है ना, तुम्हारे SSC के सारे क्वेश्चंस फंसेंगे, इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सारा, सारे क्वेश्चन इतने इंपॉर्टेंट है। AC is the diameter of a circumcircle. देखो सरकम सर्कल का मतलब हो गया, जैसे ये एक सर्कल है, सर्कल के अंदर एक ट्राइंगल है, उसका डायमीटर कितना है, एसी जो है ना वो डायमीटर है, यानी इसको ऐसे कर लो, पूरा खींच दो। अच्छा, इसमें ना एक फिगर दे रखा है इस क्वेश्चन में, ठीक है, जो मैंने फिगर बनाया नहीं है इसमें, बनाओ मतलब छूट गया है, ठीक है, मैं फिगर बना देता हूँ। देखो ये ऐसे है ये क्वेश्चन, हालांकि हम देख कर भी बना सकते थे। ये एक सर्कल है मान लो, ठीक है, ये क्या था, ये एक सर्कल था, एसी एक डायमीटर है, ये बी है, और एक ईडी कोड है। ईडी जो है ना ये पैरेलल है किससे, एसी से। ईडी किससे पैरेलल है, एसी से, और बी और ई ये मिल रहा है। तो ये फिगर क्वेश्चन में दे रखा है, ओके, ये फिगर क्वेश्चन में दे रखा है, सब कुछ सेम है सिवाय ये वाला एंगल का जो मैंने बना दिया गलती से, ठीक है। अब ये वाला एंगल बताओ कितना होगा, एसी क्या है, डायमीटर है ना, एसी डायमीटर होगा, तो ये तो पता चल गया होगा आपको कि A B C angle B जो है ना ये नब्बे डिग्री होगा। एक चीज हमेशा ध्यान रखना, कभी भी जैसे ये सर्कल है, ये डायमीटर है ना, इससे अगर मैं कोई भी एंगल बनाऊं तो कितना होगा, नब्बे डिग्री होगा। कितना होगा, नब्बे डिग्री। ये हमने बात कर रखा है, क्यों? क्योंकि ऑब्वियस सी बात है सेंटर से वो एक सौ अस्सी डिग्री बना रहा है, तो उधर उसका हाफ नब्बे होता है, ठीक है। Now if angle C B E पचास है, देखो सी बी ई फिफ्टी है, ये कितना है, फिफ्टी है, क्लियर है। एक बात बताओ, ये पूरा नब्बे था और ये पचास था, तो ये वाला कितना होगा, ये वाला चालीस। इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है ना, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। आगे देखो, हमसे पूछा डीईसी बताओ कितना होगा, डीईसी, डीईसी, एक बार मैं फिगर देख लूं, यही है ना कभी, हालांकि यही है बट स्टिल फॉर सेफ्टी, ठीक है। आपसे पूछा गया डीईसी बताओ कितना है, ठीक है, ये वाला एंगल बता देना है, ठीक है। तो दिख नहीं रहा है तो सोचो सोचो कैसे बना सकते हो ये वाला, ये वाला एंगल कैसे बना सकते हो बताओ। डीईसी ये वाला एंगल बताना है आपको। अच्छा एक बात बताओ, एई क्या है, एई अपने आप में एक सेगमेंट है ना, एई अपने आप में सेगमेंट है, और एबीसी चालीस डिग्री हो गया, और ऐसे ही मैं अगर एसीई देखूं, देखो एसीई देखूं तो ये वाला एंगल कितना हो जाएगा, ये भी तो चालीस ही होगा ना। Angle in same segment are equal. For example जैसे देखो, अगर मैं इसी फिगर को बनाऊं।
अरे ठीक है, ये है जैसे, ओके, यहां क्या था, यहां ए था, क्या है ये, ये देखो जैसे ये ए था ये ई था, तो ऐसे बन रहा था ना एंगल, और एक ऐसे बन रहा है। अगर ये 40 है तो ये भी तो 40 होगा ना। अगर आप सिर्फ इन्हीं दोनों को देखो, ये 40 है तो ये भी 40 है, क्लियर है, यहां तक क्लियर है? ये 40 है तो ये भी 40 है, बट हमसे पूछा ये वाला गया है, तो बताओ ये कितना होगा। अब एक बात बताओ, एक चीज और गिवन था, क्या गिवन था? अगर इस गौर से देखोगे ना तो ये एसी है जो बेसिकली पैरेलल है किससे, ईडी से, ऐसा ही है ना, एसी ईडी से पैरेलल है, और इनके बीच में ना एक लाइन खींची जा रही है ईसी को मिलाते हुए, ठीक है। दैट मींस कि ये क्या है, ट्रांसवर्सल लाइन है, तो ये वाला एंगल और ये वाला एंगल बराबर होगा कि नहीं होगा? बोलो, ये वाला एंगल इस वाले एंगल के बराबर होगा कि नहीं होगा? ऑल्टरनेट सेगमेंट थ्योरम याद है ना, ऑल्टरनेट ऑल्टरनेट थ्योरम, ठीक है, ऑल्टरनेट एंगल्स आर इक्वल. तो अगर ये 40 है तो ये भी कितना होगा, 40 डिग्री। तो बेसिकली इन क्वेश्चनों में यही होता है कि आपको ना खुद से दिमाग लगाना होता है, ठीक है, सामने कुछ नहीं है, आपको दिमाग लगाना है। तो ये एक चीज दे रखा था 50, उससे सब निकल सकता है, सब कुछ निकाला जा सकता है, ठीक है। ये 40 निकल गया, ठीक है, ये भी 40 निकल जाएगा, ठीक है। अब चाहो तो धीरे धीरे आप सब कुछ निकाल सकते हो, बट अभी हमें वहां पे जाने की जरूरत नहीं है। क्वेश्चन नंबर 6 ये था। 7 देखो, एक और क्वेश्चन है जिसमें फिगर की दिक्कत है, बट बता दूंगा मैं जब आएगा वो तो। Chord AB and CD of a circle intersect externally at P। देखो एक कोड है AB, एक कोड है CD, ये एक्सटर्नली एक जगह पे इंटरसेक्ट हो रहे हैं P पे। तो जैसे ये सब फिगर दिखे तो आपको पता चल जाना चाहिए क्या कि भैया PB into PA is equal to PD into में PC, ये आपको पता चल जाना चाहिए। अब देखो क्या क्या दे रखा है, AB दे रखा है 6, कोई दिक्कत नहीं है। CD दे रखा है 3, कोई दिक्कत नहीं है। PD दे रखा है 5, ये भी ठीक है। पूछा है PB बताओ कितना होगा, तो x मान ले तो क्या हो जाएगा, देखो x इंटू में six plus x, six plus x, क्योंकि पूरा ना देखो PA है, ध्यान रखना PB इंटू में PA है, ऐसे ही PD which is equal to five into में PC which is equal to eight, x into six plus x is equal to eight into five कितना होता है 40। बताओ क्या पुट कर सकते हैं यहाँ पे x की वैल्यू, x की वैल्यू 4 पुट करके देख लो, 4 इंटू में 6 प्लस 4 10 40, तो ठीक है। तो इस केस में PB की वैल्यू कितनी आ जाएगी, PB is equal to 4 centimetre, PB is equal to 4 centimetre, ये इसका आंसर है। आई होप क्लियर होगा। अच्छे क्वेश्चन है ये।
क्वेश्चन नंबर एट, दो सर्कल है जिनका रेडियस है आठ सेंटीमीटर, छह सेंटीमीटर और तीन सेंटीमीटर, और इनका जो कॉमन टेंजेंट है ना, length of common tangent, transverse common tangent, वो है आठ। तो बताओ डिस्टेंस बिटवीन देयर सेंटर कितना होगा। तो हमें पता है ट्रांसवर्स कॉमन टेंजेंट का फॉर्मूला होता है D square minus R one plus R two का होल स्क्वायर। सिंपल ये फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए, डायरेक्ट होता तो बीच में माइनस आ जाता। तो ट्रांसवर्स कॉमन टेंजेंट है आठ, आठ is equal to under root D square, हाँ यही तो निकालना है, minus R one plus R two यानी छह प्लस तीन नौ का होल स्क्वायर, ठीक है। So D square is equal to square कर दो उधर, तो आठ का स्क्वायर चौसठ और नौ का इक्यासी, ऐड कर दिया एक सौ पैंतालीस, तो डी आ जाएगा आपका अंडर रूट वन फोर्टी फाइव। ये इसका आंसर है। क्लियर है? आसान था, ऐसे क्वेश्चंस आसान होते हैं अक्सर। ये वाला क्वेश्चन देखो, फिगर आपके पास गिवन है, ओ जो है ना सेंटर है और ए ओ बी दे रखा है पिछहत्तर, देन ए ई बी कितना होगा बताओ, ये वाला एंगल कितना होगा, ये ए ई बी है, ठीक है, ये वाला एंगल कितना होगा, कैसे निकालोगे ये वाला, बहुत प्यारा क्वेश्चन है। ये तो नहीं पता भैया मेरे को कैसे, बट मेरे को ना एक चीज पता है, जैसे अगर मैं इसको ऐसे मिला देता हूँ ना, क्योंकि ये सेंटर से पिछहत्तर बना रहा है तो यहां से ये साढ़े सैंतीस बनाएगा, क्योंकि सेंटर से जो भी एंगल बनाता है उसका हाफ बनता है। ये ये थर्टी सेवन पॉइंट फाइव आ गया, कितना आ गया ये थर्टी सेवन पॉइंट फाइव। क्लियर है? अब एक बात बताओ, ए ई बी, इसको सी का सी का नाम दे देते हैं, ए ई बी सी क्या है, साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है, है ना साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल। और साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल की खासियत क्या होती है, अपोजिट एंगल का सम कितना होता है, वन एटी है होता है। तो अगर ये थर्टी सेवन पॉइंट फाइव है तो ये कितना होगा, वन एटी माइनस थर्टी सेवन पॉइंट फाइव। तो इसको सॉल्व करने के बाद आ जाएगा वन फोर्टी टू पॉइंट फाइव। कोई बढ़िया सा फिगर दिखे, आई मीन ऑप्शन दिखे, उसको टिक कर दो, वन फोर्टी टू पॉइंट फाइव। आसान था। अब सारे क्वेश्चंस ऐसे ही आसान आएंगे। ये बारह, एक्चुअली अठारह क्वेश्चन है, नंबरिंग में तो हो सकता है इधर उधर। ये बहुत प्यारा है, एक्चुअली सारे ही क्वेश्चंस बहुत प्यारे हैं। तुम्हें लग रहा होगा कि सर बार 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 प्यारे प्यारे बोल रहे हैं, बहुत प्यारे क्वेश्चन है, करके देखो एक बार, करके देखो, रोको और करो। पानी है ये, ठीक है, मैं कभी लगे कि इसको वो कर रहा हूँ।
जवान मूवी देखने के लिए गया था ना, तो उसमें ना एक कॉम्बो ऑफर था कि अगर आप ये लेते हो ना तो एक तो अनलिमिटेड टाइम कोल्ड ड्रिंक ले सकते हो और साथ में ना ये ग्लास भी मिल रहा था। पहले तो मुझे लगा ग्लास ऐसे ही दे रखा है इन्होंने, जब सिनेमा हॉल में पी रहा था ना, फिर देखा यार ये तो बड़ा अच्छा ग्लास है, ठीक है, तो मैं ले आया घर। अच्छी बात ये थी बैग लेके गया था मैं, बैग में डाल के ले आया। भाई पैसे दिए थोड़ी ना वेस्ट करूंगा। ओके चलो देखो क्या है। In a circle centre angle is 120 degree, Find the ratio of major angle and minor angle. ठीक है, एक तो ये क्वेश्चन थोड़ा सा ना अटपटा सा है, बहुत बच्चों को समझ में नहीं आएगा। इसको ऐसे होना चाहिए था ये क्वेश्चन को, जैसे ये एक ए बी कोड है, ओके, ए बी क्या है, कोड है। ये ना सेंटर एंगल से, सेंटर से कितना डिग्री बना रहा है, 120 डिग्री। तो अब आपसे पूछा है कि बताओ मेजर से कितना बनाएगा और माइनर से कितना बनाएगा। ठीक है, तो देखो ये अगर 120 है तो ये 60 होगा, ये तो पता है आपको। अगर ये 120 है तो ये 60 होगा, और अगर ये 60 है तो ये कितना होगा, ये 120 होगा। ये कितना होगा, 120 होगा। तो आपसे पूछा क्या है, मेजर एंगल और minor angle. Okay, in a centre angle. अरे क्वेश्चन इधर उधर तो नहीं है, एक बार मैं पढ़ लूं फिर से। हम्म, ठीक है, यही है। तो देखो मेजर एंगल और माइनर एंगल, तो मेजर एंगल कितना है, एक्चुअली, अ, मेजर सेक्टर से एंगल 60 डिग्री बन रहा है और माइनर से 120 बन रहा है, लेकिन मेजर एंगल 120 है और माइनर एंगल 60 है, तो इसका आंसर टू इज टू वन होगा। हालांकि जिस तरीके से क्वेश्चन पूछा, अगर वन इज टू टू है तो आंसर वन इज टू टू होना चाहिए। ठीक है, तो बहुत प्यारा क्वेश्चन था, आसान क्वेश्चन था, लेकिन ठीक टफ नहीं था। थर्टीन क्वेश्चन देखो, ABC are the three points of the circle such that tangent touches the circle at A and intersect the extended part of chord BC at D. देखो क्या कह रहा है, एक सर्कल है मान लो जिसमें तीन पॉइंट है, ऐसे बना देते हैं जैसे A, B और C। जब BC को एक्सटेंड करते हैं ना D, तो यहां से एक टेंजेंट खींचा जाता है जो बेसिकली A को टच कर रहा है। ये मुड़ता नहीं है, सीधा रहता है, लेकिन ऐसे ही है मान के चलो। ठीक है, क्या है आगे, BC को D पे टच कर रहा है। Find the angle made by the chord BC. Chord BC कितना एंगल बना रहा है, किससे, सेंटर एंगल से ही हो रहा होगा।
If angle C A D, C A D कितना है? 39 है, ये कितना है? 39 है। और सी डी ई ये कितना है? 41 है। ठीक है, बताओ ये वाला एंगल पूछा है, निकाल सकते हो क्या? दिमाग लगाओ पूरा, जितना लगा सकते हो लगाओ, जितना लगा सकते हो लगाओ, सोचो सोचो सोचो। ये वाला एंगल निकालना है, हिंट दे दिया मैंने, इसको आगे बढ़ा दिया। अब बताओ मैं करवाऊं? चलो देखो, ये 41 है, ये 39 है, तो यहां से ये 100 डिग्री निकल जाएगा, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है ना, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। या फिर हाँ, मतलब ये 80, ये 100 है, तो बताओ ये वाला एंगल कितना हो जाएगा फिर? अगर ये 100 है तो ये पूरा 80, ये 80 है ना, ये वाला 80 निकल गया आपका, यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं है ना। ये वाला कितना होगा बताओ, कैसे निकालोगे? देखो ये टेंजेंट था, ऑल्टरनेट सेगमेंट थ्योरम अगर याद हो तो मैंने बताया था ये वाला एंगल इस वाले के इक्वल होता है, ये वाला इस वाले के इक्वल होता है। तो ये अगर 80 है तो ये कितना होगा? ये भी 80 होगा। अगर ये 80 है तो ये भी 80 होगा। इसको बोलते हैं ऑल्टरनेट सेगमेंट थ्योरम, ठीक है, ऑल्टरनेट सेगमेंट थ्योरम। ये 80 है तो ये भी 80 हो जाएगा, ठीक है। अब देखो ये 80 है, ये 39 है, तो ये कितना हो जाएगा? कितना हो जाएगा ये 61, क्योंकि तीनों का सम 180 होगा ना, ये तो सीधी लाइन जा रही है। तो 69, देखो कैसे 80 प्लस 39 को घटा देंगे किसमें से, x प्लस में 80 प्लस 39 इज इक्वल टू 180। तो यहां से x की वैल्यू आ जाएगी 61। अगर ये 61 है तो ये कितना हो जाएगा 122 डिग्री, ठीक है। दिमाग लगाना था, क्वेश्चन को टफ मत बोल देना भैया, कभी लगेगी क्वेश्चन टफ है, क्वेश्चन इजी है, दिमाग लगाना है बस। Question number 14, find the length of common tangent of two externally touch circle with radius 16 and 9 centimetre. देखो एक सर्कल ये है, एक सर्कल ये है, एक का रेडियस है 16, एक का है 9, और एक्सटर्नली ये टच कर रहे हैं। तो बताओ लेंथ ऑफ कॉमन टेंजेंट क्या होगा, ठीक है। तो लेंथ ऑफ कॉमन टेंजेंट का फॉर्मूला होता है under root distance between their centre, 16 और 9 25, 25 का स्क्वायर 625, ये फॉर्मूला होता है, ध्यान रखना। Distance between their centre minus R one minus R two का होल स्क्वायर, ठीक है। तो 16 प्लस 9 25 का होल स्क्वायर 625 minus R one minus R two, यानी 16 में से 9 गए तो 7 ना, 7 का स्क्वायर उनचास, तो यह आ जाएगा आपका under root 576 which is equal to 24, which is equal to 24। Option number B is your answer. Clear, very good. पंद्रहवां देखो क्या है।
एबीसी एक आइसोसेलेस ट्रायंगल है, ठीक है। ये क्वेश्चंस बहुत प्यारे प्यारे हैं और अच्छे अच्छे क्वेश्चंस हैं। हम्म, एबीसी एक आइसोसेलेस ट्रायंगल है सर्कल के अंदर, isosceles triangles in a circle होना चाहिए। It's such that it passes through vertex C and AB acts as a tangent at D for the same circle. देखो बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। एबीसी ना एक ट्रायंगल है, एबीसी एक ट्रायंगल है, एक सर्कल है इस तरीके से ना कि वो सी से पास कर रहा है और एबी के साथ ना एज अ टेंजेंट वर्क कर रहा है वो, ठीक है। जैसे अगर मैंने एक सर्कल बना दिया ना, ये ऐसे देख रहे हो, ये ए, ये क्या कर रहा है, ये एबी पे एक टेंजेंट की तरह काम कर रहा है, और किस पॉइंट पर, पॉइंट डी पे। क्लियर है? ये फिगर ऐसे बनेगा, ये गोला है, ध्यान रखना। AC and BC intersect the circle at E and F। जो एसी है वो ई पे इंटरसेक्ट हो रहा है और ये एफ पे इंटरसेक्ट हो रहा है। आई होप यहां तक कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। बेसिकली क्या कह रहा था, एक ट्रायंगल है एबीसी जो एक आइसोसेलेस ट्रायंगल है। आइसोसेलेस ट्रायंगल में एसी और बीसी बराबर है, ध्यान रखना, ये वाला और ये वाला बराबर है, ठीक है, ये वाला और ये वाला बराबर है, एसी और बीसी बराबर है। एक सर्कल है जो सी से पास कर रहा है और AB as a tangent work कर रहा है, डी पे इसको टच करता है। अब आपसे क्या पूछा, आपसे पूछा है EC ratio AE plus AD निकालो। दे क्या क्या रखा है, दे रखा है एसी 4 है, बीसी भी 4 है, एबी 6 दे रखा है, और ये भी कह रहा है D is the mid point of AB. ये जो डी है ना ये मिड पॉइंट है, जैसे ये पूरा 6 था ना तो ये मिड पॉइंट है, तो ये भी 3 ये भी 3, क्लियर पक्का ना, ये भी 3 ये भी 3, ओके। ये टेंजेंट है। आगे देखो और क्या क्या कर सकते हैं। ए बी 6 दे रखा था, ये 3 था, ये भी 3 था। अच्छा एक बात बताओ, गौर से देख, सुनना समझना इस चीज को, ये टेंजेंट है ना, अगर मैं इसको मिला दूं, अगर मैं इसको मिला दूं तो क्या मैं अब ऐसे कर सकता हूं कि बीडी एक टेंजेंट है और बीएफसी क्या है, सेकंड है ना, तो मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं क्या, BD square is equal to BF into BC लिख सकता हूं ना मैं, टेंजेंट और सेकंड का रिलेशनशिप। देखो अच्छे क्वेश्चन है ये, टफ नहीं है। अगर इसको आपको लग रहा है ना ये टफ है तो बहुत गलत जा रहे हो आप। ये ऐसे क्वेश्चंस मेंस में आते हैं, अच्छे क्वेश्चन है ये। बीडी कितना है हमारा, 3, 3 का स्क्वायर 9, बीएफ हमें नहीं पता कितना है, बट बीसी पता है हमें कितना, बीसी 4 है, तो यहां से बीएफ आ गया आपका 2.25, तो ये कितना आ गया आपका यहां से यहां तक 2.25, और ये पूरा 4 था ना तो ऑब्वियसली बात है ये 1.75 आ जाएगा। तो ये हमने एफसी निकाल दिया, बीएफ निकाल दिया है, हमें ईसी का पूछा है। अब बताओ ईसी कैसे निकालोगे?
अच्छा इसकी जरूरत थी नहीं यार, इसकी जरूरत थी मेनली, हमें, हमने ये गलत ही निकाल दिया, इसकी जरूरत थी, कोई दिक्कत नहीं है, ऐसे ये भी निकल जाएगा। देखो ये तीन है, ए ई इंटू में ए सी करोगे सेम ये निकल जाएगा कितना, ये आएगा 2.25 और ये आ जाएगा 1.75, ठीक है, सेम तरीका सेम है। ओके, इसमें भी आप क्या करोगे, A D square is equal to A E into A C, ये बेसिकली सेकंड और टेंजेंट का रिलेशनशिप है। ओके, अब देखो क्या पूछा आपसे, ई सी, ई सी तो भैया 1.75 है, रेशियो ए ई 2.25 प्लस में ए डी, ए डी कितना है 3 है, तो मेनली कुल मिला के आपसे पूछा गया है 1.75 रेशियो 5.5, 5.25, तो 25 3 21, 1 रेशियो 7 आ जाएगा। नहीं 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 नहीं, पच्चीस दम बीस इक्कीस, ये 7 आएगा, ठीक है, seven is to twenty three, one is to three आ जाएगा, ठीक है। इसको रेशियो को जब कन्वर्ट करोगे तो 1 रेशियो 3 आ जाएगा और ऑप्शन नंबर डी आपका आंसर हो जाएगा। ओके, देख रहे हो कितना प्यारा क्वेश्चन है और अच्छा क्वेश्चन है। ओके, वीडियो को एक बार फिर से देखना, आई मीन पीछे जाके ना, और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। दो कोसेंट्रिक सर्कल है जिसका रेडियस है 17 और 10। देखो सिंपल सी बात है, कोसेंट्रिक सर्कल का मतलब क्या हुआ, जैसे एक सर्कल ये, एक ये और एक ये, क्लियर है, और दोनों का सेंटर सेम है। एक स्ट्रेट लाइन है A B C D, intersect the larger circle at the A and D and intersect the smaller circle B and C. देखो एक ए बी सी डी एक लाइन खींच दिया हमने, ये ए है, ये बी है, ये सी है और ये डी है, क्लियर है, ए बी सी डी। आगे बी सी दे रखा है 12, बी सी कितना है 12 है, ध्यान रखना ये है 12। इसके अलावा क्या क्या दे रखा था, बड़े वाले का रेडियस जो है ये 17 है और छोटे वाले का रेडियस कितना है 10 है। एक बात बताओ, ये रहा सॉरी 10, ये 10 है और ये आपको पता है कि दो इक्वल पार्ट में डिवाइड करता है, जैसे ये बीसी को ये वाला जो लाइन है ये दो पार्ट में डिवाइड करेगा, यानी ये 6 हो जाएगा, ये भी 6 हो जाएगा, कह सकते हो ना। अगर मैं इसको देखूं तो ये ऐसे है, देखो ये 6 ये 6, क्योंकि पूरा 12 था और ये दे रखा था कितना 10, तो अगर ये 10 है ये 6 है तो बाय पाइथागोरस ये 8 आ जाएगा, ये 8 आ चुका है, 8 आ गया ना। अब बड़े वाले को देखो, बड़े वाले में ये 8 है, ये 17 है, तो ये कितना आ जाएगा, ये इसकी बात कर रहा हूं मैं, ए इस पॉइंट को ओ का नाम दे दूं तो ए ओ, ए ओ कितना जाएगा, ये 17 है ये 8 है तो ये 15 हो जाएगा। अगेन बाय पाइथागोरस, 17 का स्क्वायर 8 का स्क्वायर, 17 का स्क्वायर कितना होता है दो सौ नवासी, टू एटी नाइन, एट का square sixty four, two eighty nine minus sixty four, two twenty five यानी 15। अगर ए ओ 15 है तो ये कितना हो जाएगा, ये भी 15 हो जाएगा, ये भी 15, ये भी 15। तो बताओ ए बी सी डी या फिर ए डी की लेंथ कितनी होगी, ए डी की लेंथ 15 15 30। ये सब previous year में आते हैं, कभी लगे कि मैं मैं करवा रहा हूँ।
previous year के क्वेश्चन हैं। In the given diagram, diagram दिख रहा है आपको? नहीं दिख रहा? चलो मैं दिखाता हूं। बताया था ना दो क्वेश्चन में डायग्राम की दिक्कत है। देखो डायग्राम वाले क्वेश्चंस जिसमें गिवन होते हैं ना, ये थोड़े आसानी से हो जाते हैं, ठीक है। ये सी है, ये बी है, ये ए है, ये बी है, ये ए सी है और ओ सेंटर है, ठीक है। ये डायग्राम है, ठीक है। समझना, कुछ एक हिडन चीज है इसमें, एक बार करके देखो क्या है। देखो, in the given diagram O is the centre of the circle with CD as a tangent, ठीक है। Angle CAB and ACD are supplementary. देखो CAB ये वाला एंगल एंड ACD ये वाला एंगल सप्लीमेंट्री है। देखो सप्लीमेंट्री का मतलब ये हुआ, जैसे यहां से AC जा रहा है ना, ये A है, ये C है, ये B है और ये D है, तो इस वाले का और इस वाले का सम कितना है, 180 है। अरे इस वाले का सम क्या है, 180 है। याद आ रहा है कुछ? ये 180 तभी होता है जब ये एक दूसरे से पैरेलल हो। याद है ना, interior angle are sum of interior angle, alternate alternate interior angle are alternate, तो खैर ये हो गया। इंटीरियर एंगल का सम 180 है, दैट मींस कि ये क्या है, ए बी सी डी से पैरेलल है। ध्यान रखना इस क्वेश्चन में ए बी सी डी से पैरेलल है। इन्होंने ये ना देकर ये क्या दे दिया है, सीधा ये दे दिया है कि angle C A B and A C D are supplementary to each other. Okay, ये क्या है, ये पैरेलल है। अब पैरेलल है तो प्रॉपर्टीज भी लगेंगे, फिर देखते हैं आगे क्या क्या दे रखा है। ओ ए सी तीस है, देखो ओ ए सी तीस है, ये कितना है, ये थर्टी है, ये भी तो थर्टी होगा ना फिर, ये तो कंफर्म है ना, ये थर्टी है तो ये भी थर्टी होगा। ओ ए और ओ सी रेडियस है, अगर ये थर्टी है ये थर्टी है तो यहां से ये भी निकल सकता है वन ट्वेंटी। वैसे पूछा क्या है आपसे, आपसे पूछा ओ सी बी बताओ कितना है, ये वाला एंगल पूछा है आपसे, ध्यान रखना ये वाला एंगल कैसे निकालोगे, सोचो सोचो सोचो, बहुत टाइम है तुम्हारे पास सोचने के लिए।
सोचा? चलो देखो, अच्छा एक बात बताओ, मैंने अभी बताया ना कि ये एक दूसरे से पैरेलल है, ये बी था, ये सी था, ये था बी और ये था सी। ये वाला एंगल क्या इस वाले एंगल के इक्वल नहीं होगा? बोलो, क्या एंगल बी एंगल ये वाले एंगल के इक्वल नहीं होगा? बोलो बिल्कुल होगा। अरे अगर होता है मान लो, तो फिर ये वाला एंगल भी तो पता होना चाहिए ना, कैसे पता करोगे? देखो ये 120 है तो ये कितना होगा, 60। क्लियर है ना? अगर ये 60 है तो ऑब्वियस सी बात है ना, अगर ये 60 है तो ये पूरा भी कितना हो जाएगा, ये पूरा, सॉरी ये वाला कितना हो जाएगा, 60 आ जाएगा।